हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज हम basic principles of Surveying के ऊपर बात करेंगे, साथ ही हम linear measurement, scale, vernier scale के ऊपर भी बात करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहे। तो दोस्तों basic principles of Surveying की बात करें तो दोस्तों इसमें पहला पॉइंट है to locate a point with respect to two reference points. मतलब दोस्तों अगर आपके पास दो पॉइंट दिए हुए हैं, सपोज ए और बी आपके पास दो पॉइंट दिए हुए हैं, आपको सी पॉइंट की पोजीशन फाइंड करनी है, तो दोस्तों उस केस में हम chain survey, compass survey, offset method और ट्रेवर्स मेथड का यूज़ करके दोस्तों सी पॉइंट का पता या थर्ड पॉइंट का पता लगा सकते हैं हम लोग। अगर चेन सर्वे की बात करें दोस्तों, अगर यहाँ से हम इसकी, इसका लेंथ पता कर लेंगे एल टू, और अगर यहाँ से हम एल वन का लेंथ पता कर लेंगे तो हमें सी पॉइंट का पता चल जाएगा दोस्तों। तो ये चेन Surveying के केस में होगा। तो दोस्तों कंपास सर्वे में अगर आपको दो पॉइंट पता है ए और बी और आपको सी पॉइंट का लोकेशन फाइंड करना है दोस्तों, तो अगर एंगल के थ्रू हम पता करेंगे तो उस केस में हम उसको कंपास सर्वे बोलेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों ऑफसेट मेथड। तो दोस्तों, दोस्तों इसमें आपको ए और बी के पॉइंट के बीच का डिस्टेंस पता है दोस्तों, रेफरेंस पता है आपको, और आपको सी पॉइंट निकालना है तो दोस्तों उसमें हम एक ऑफसेट ड्रॉ करेंगे या एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, तो उसे हम ऑफसेट मेथड में काउंट करेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों ट्रेवर्स मेथड। नेक्स्ट दोस्तों अगर आपको एक रेफरेंस दिया हुआ है और आपको एक ही पॉइंट से उस थर्ड पॉइंट का पता करना दोस्तों, तो वो हम ट्रेवर्स मेथड के यूज से कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा प्रिंसिपल है दोस्तों वो है working from whole to part. तो दोस्तों इसमें हम क्या करते हैं कि किसी भी बड़े एरिया को कंसिडर करते हैं दोस्तों, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं इमेज में हमने बड़े एरिया को कंसिडर किया और उसको हमने स्मॉल एरियाज में डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये हम working from whole to part method का इसमें यूज़ करते हैं। और दोस्तों इसका बेनिफिट ये है कि दोस्तों जो माइनर एरिया, जो छोटा एरिया है, ठीक है, वो बड़ी एरिया में काउंट, उसका जो एरर है माइनर छोटे वाले एरिया में, उसका बड़े वाले एरिया में काउंट नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये इसका एक बेनिफिट होता है working from whole to part का। ये कुछ पॉइंट्स है, आप देख लीजिए, नोट कर लीजिए। इसमें हम पहले जो कंप्लीट एरिया दोस्तों उसको हम स्मॉल एरियाज में डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो इसमें एरर का चांसेस कम रहता है। तो दो, दोस्तों वो हमने बेसिक प्रिंसिपल्स देखा। अब हम बात करते हैं लीनियर measurement और Scales के ऊपर। तो दोस्तों अगर scale की बात करें तो दोस्तों scale एक हमारा रिलेशनशिप शो करता है, जो हमारा डिस्टेंस होता है ग्राउंड पे और जो हमारा डिस्टेंस होता है मैप पे, तो उसके बीच का रिलेशनशिप शो करता है scale, ठीक है। और scale का अगर एक और डेफिनेशन की बात करें तो ये दोस्तों रेशियो होता है डिस्टेंस, जो मैप में हमारा डिस्टेंस है, ठीक है, किसी भी पॉइंट का, और डिवाइडेड बाय जो हमारा ग्राउंड में एक्चुअल या जो हमारा एक्चुअल डिस्टेंस है। तो ये scale का एक और डेफिनेशन हो गया, एक फॉर्मूला भी आप बोल सकते हैं। और दोस्तों अगर इसके रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो दोस्तों इसे हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं जैसे कि अगर हम एक सेंटीमीटर माने, एक centimetre on paper is equals to ten metre on ground, ठीक है। तो ऐसे हम दोस्तों किसी भी बड़े एरिया को या बड़े लेंथ को दोस्तों हम स्मॉल एरिया में या, या स्मॉल लेंथ में हम इसको लिख सकते हैं या कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है scale का। जैसे हमने यहाँ वन सेंटीमीटर ऑन पेपर और divided by ten metre on ground, ठीक है, इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं दोस्तों।
और नेक्स्ट अगर हम बात करें Representative fraction की दोस्तों, तो इसमें जो आ, जो ऊपर और नीचे जो यूनिट होगा वो सेम होगा, ठीक है। तो जो यूनिट दोस्तों दो कैंसिल हो जाएगा, जैसे ऊपर में सेंटीमीटर है और नीचे में मीटर है दोस्तों, तो हमने मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर दिया हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके, तो ये आ गया हमारा Representative fraction, ठीक है। अगर इसको scale के फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो ये हो गया, यानी one unit on paper is equals to hundred units on ground. Clear दोस्तों, one one unit on map is equals to hundred units on ground. और दोस्तों आपको ये एक बात नोट कर लेनी है यहाँ पर कि अगर आरएफ का वैल्यू ज़्यादा होगा तो जो scale होगा वो बड़ा होगा, ठीक है। आपको ये बात नोट कर लेनी है अच्छे से दोस्तों, ये एमसीक्यू में पूछ लिया जाता है कि आरएफ का वैल्यू ज़्यादा होगा तो scale का जो scale होगा वो लार्जर होगा। जैसे दोस्तों अगर हमने यहाँ पर one centimetre on paper is equals to ten metre on ground माना है तो दोस्तों जो वैल्यू आएगा वो बड़ा आएगा आरएफ का वैल्यू। अगर हमने यहाँ वन सेंटीमीटर ऑन पेपर को अगर फिफ्टी मीटर ऑन ग्राउंड मान, मानते हैं दोस्तों, तो जो आरएफ का वैल्यू आता वो कम आता, ठीक है। यानी तो दोस्तों जो scale होगा टेन मीटर के केस में दोस्तों वो हमारा बड़ा होगा, ठीक है, as compare to the fifty metre वाले scale में, क्योंकि हम एक सेंटीमीटर को दस मीटर मान के चल रहे दोस्तों और वहाँ पर हमने एक सेंटी, सेंटीमीटर को पचास मीटर मान के चला है, ठीक है। यानी हमने वहाँ पर एक सेंटीमीटर को वैल्यू ज़्यादा दे दिया दोस्तों, तो जो हमारा scale है वो छोटा है, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि उसमें डिवीजन दोस्तों टेन एम एम में डिवीजन कम होगा और फिफ्टी एम में फिफ्टी मीटर में डिवीजन ज़्यादा होगा, ठीक है। तो 50 मीटर वाले केस में जो scale होगा वो छोटा हो जाएगा और जो आ, हमारा 10 मीटर वाले केस में दोस्तों जो scale है हमारा वो बड़ा हो जाएगा। तो आरएफ का वैल्यू ज़्यादा होगा तो scale भी बड़ा होगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें Vernier scale की, तो Vernier scale दोस्तों सेकेंडरी यूनिट होता है मेन scale का, जिसके थ्रू हम एग्जैक्ट measurement लेते हैं, ठीक है। और एग्जैक्ट एग्जैक्ट measurement की बात करें तो इसके होता है main scale measurement plus vernier scale measurement. और Vernier scale measurement की बात करें तो वो होता है दोस्तों N dash into least count. और एन डैश हमारा क्या है, नंबर ऑफ अलाइन डिवीजन या नंबर ऑफ डिवीजन आप बोल सकते हैं इंटू लीस्ट काउंट, ठीक है दोस्तों। वो हो जाएगा हमारा Vernier scale measurement. तो दोस्तों Vernier scale तो हमने पहले भी पढ़ा है। और टाइप्स ऑफ वर्नियर की बात करें तो पहला दोस्तों Direct vernier. तो दोस्तों इसमें जो Vernier scale होता है वो मेन scale के ही डायरेक्शन में होता है, ठीक है। जो हमारा Vernier scale होता है दोस्तों वो मेन scale के ही डायरेक्शन में होता है। और दोस्तों Direct vernier का जो डिवीजन होता है वो मेन scale से दोस्तों थोड़ा छोटा होता है। तो क्या होता है कि जो थोड़ा Direct vernier का डिवीजन छोटा होता है दोस्तों, वो छोटा छोटा होते होते दोस्तों वो एक पॉइंट पे टोटल एक डिवीजन कम हो जाता है as compare to the main scale के। आप यहाँ इमेज में देख सकते हो दोस्तों, जैसे Vernier scale के जो डिवीजन दोस्तों वो थोड़ा छोटा होता है as compare to the main scale. आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों छोटा है और यहाँ पर भी थोड़ा सा छोटा है दोस्तों, स्लाइटली लेस है। तो ये होते होते दोस्तों एक पॉइंट पे क्या होता है कि ये टोटल एक यूनिट दोस्तों कम हो जाता है as compare to the main scale, ठीक है। समझिए फिर से, जो Vernier scale का डिवीजन होता है वो एक यूनिट दोस्तों कम हो जाता है as compare to the main scale, ठीक है। तो n unit of vernier scale is equal to n minus one unit of main scale.
और दोस्तों वी हमारा यहाँ पर, वी हमारा एक डिवीजन है दोस्तों Vernier scale पे, length of one division in vernier scale, और एस जो हमारा दोस्तों वो है length of one division on main scale, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से वन वी का फॉर्मूला निकालें दोस्तों ये आ जाएगा। और दोस्तों लीस्ट काउंट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है मेन स्केल का डिवीजन माइनस Vernier scale का डिवीजन, ठीक है। तो हम इसको सॉल्व करें, अगर इसका वैल्यू यहाँ रख दें तो जो हमारा सॉल्व करके वैल्यू आएगा वो आएगा एस बाय एन, ठीक है। तो लीस्ट काउंट का वैल्यू हो जाएगा एस बाय एन। अब दोस्तों Direct vernier पे एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं। क्वेश्चन है design a direct vernier for required least count of 0.025 mm, ठीक है दोस्तों। तो लीस्ट काउंट का वैल्यू हमें दे दिया है, यूज्ड फॉर सेंटीमीटर स्केल, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों लीस्ट काउंट का जो फॉर्मूला होता है जो हमने देखा वो क्या होता है, एस बाय एन, ठीक है। तो एस बाय एन का वैल्यू दिया हुआ है दोस्तों 0.025, और सेंटीमीटर स्केल के लिए दोस्तों जो तो N division of vernier scale is equals to N minus one division of main scale, तो हमने यहाँ सॉल्व कर लिया, तो 40 division of direct vernier is equals to 39 division of main scale, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अगर बात करें टाइप्स ऑफ वर्नियर की, तो दोस्तों ये होता है Retrograde vernier. तो दोस्तों ये अपोजिट डायरेक्शन में होता है, जो इसमें जो वर्नियर होता है वो अपोजिट डायरेक्शन में होता है as compare to the main scale, ठीक है। अगर वर्नियर इसमें तो मेन स्केल इस डायरेक्शन में होगा। और इसमें दोस्तों जो एक डिवीजन होता है Retrograde vernier का वो थोड़ा सा बड़ा होता है as compare to the one division of main scale. तो इस केस में जो फॉर्मूला आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, N division on vernier is equals to N plus one division on main scale, ठीक है। तो अगर यहाँ से वी का वैल्यू निकाले तो ये आ जाएगा दोस्तों, और लीस्ट काउंट का फॉर्मूला वी माइनस एस, तो हमने यहाँ वैल्यू रख दिया, तो लीस्ट काउंट दोस्तों सेम आएगा, लीस्ट काउंट हर केस में सेम आएगा, एस बाय एन। नेक्स्ट दोस्तों हम देखते हैं Double vernier. तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि जो इंडेक्स लाइन होता है दोस्तों उसके बोथ साइड में वर्नियर होता है, इधर भी दोस्तों और इधर भी होता है, तो इसे हम Double vernier बोलते हैं। और दोनों साइड से रीडिंग पॉसिबल होता है दोस्तों, तो इसे हम Double vernier बोलते हैं। और नेक्स्ट बात करें Extended vernier की, तो दोस्तों इसमें जो N division of vernier scale होता है वो two N minus one division होता है मेन स्केल के। तो आपको ये अच्छे से याद रखना दोस्तों, जो एन डिवीजन ऑफ वर्नियर होता है scale is equals to two N minus one division of main scale. तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.